ठीक है, सो बेसिकली अभी आपका टॉपिक है excesspressure inside a water drop. तो सवाल ये उठता है कि surfacetension के कारण अंदर excesspressure क्यों है? ठीक है, तो अगर मैं इसके पीछे का आपको लॉजिकल रीजन बताने जाऊँ, सही है, आ, हमने यहाँ पे देखा है कि सरफेस पे टेंशन होता है, जिसे हम लोग surfacetension बुलाते हैं, उसके कारण क्या करता है वो अंदर, अंदर जो भी मटेरियल है उसे स्क्वीज करने की कोशिश करता है, हाँ या ना? अगर मैं एक वाटर का drop लूँ और अगर कोई भी ग्रेविटी एक्ट नहीं कर रही है उस पर, तो it will form a perfect sphere, it will form almost a perfect sphere, सही बात है। तो वो उसके जो सरफेस है, उसका जो सरफेस है, सरफेस पे surfacetension है, और जिसके कारण क्या होगा, वो जो surfacetension it will try to squeeze down अंदर जितना भी लिक्विड है, और उसके कारण अंदर excesspressure जनरेट होगा। तो फिजिकल इंटरप्रिटेशन समझ में आया कि क्यों एक वाटर drop के अंदर excesspressure है,
हाँ।
हाँ या ना?
हाँ हाँ।
शरण्या?
हाँ।
ठीक है, अभी हम लोग एग्जैक्टली कैलकुलेट करेंगे, उसका फॉर्मूला कैलकुलेट करेंगे कि भैया अपना जो excesspressure है वो कितना है। तो ये चीज कैलकुलेट करने के लिए मैंने एक वाटर का drop बनाया है, it is nothing but a water drop, सही बात है, मतलब इसके अंदर भी लिक्विड भरा हुआ है, so I am not showing that, but इतना आप अज्यूम कर लो कि इसके अंदर लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है, ठीक है, चलो ये अपना एक वाटर drop है। अभी इस पे क्या करूँगा मैं, ये जो पूरा वाटर drop है ना, हम लोग ये अज्यूम कर रहे हैं कि इस पे कोई भी ग्रेविटी एक्ट नहीं कर रहा है, so water drop will be almost a sphere. देखो वाटर drop का एक्चुअल शेप हमारे माइंड में कुछ ऐसा है, और ऐसा क्यों हो जाता है बेसिकली, वो ग्रेविटी के कारण होता है। ग्रेविटी नीचे एक्ट करती है तो नीचे बल्ज हो जाता है, बट एक्चुअली अगर तुम आउटर स्पेस में देखोगे जहाँ पे उस पर कोई भी फोर्स नहीं लग रहा है, सो ये water drop will be kind of a sphere. तो ये मेरा एक वाटर drop है। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पूरे वाटर drop को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ, दो हेमिस्फीयर्स में डिवाइड कर रहा हूँ। ये दोनों मेरे सॉलिड हेमिस्फीयर है। तो ये जो बीच में जो मैंने डॉटेड लाइन बनाई है, एक्चुअली मैंने मेरे वाटर drop को दो पार्ट में डिवाइड किया है। इतना क्लियर है?
हाँ।
अच्छा, अभी ये जो इंटरनल, ये जो ये लेफ्ट वाला जो हेमिस्फीयर है, इस पे कौन से कौन से फोर्सेस एक्ट करेंगे, सबसे पहले हम लोग वो देखेंगे, ठीक है। ये जो मैंने येलो कलर में लाइन बनाया ना, ये मैंने सरफेस पे लाइन बनाया। इसे ऐसे इमेजिन करो, एक बॉल ले लो, बॉल पे एक लाइन बना दो, एक पूरा एक सर्कल बना दो। इतना समझ में आ रहा है? ठीक है, तो ये उसका लाइन है। अच्छा, कहना है इसे हर एक पॉइंट पे surfacetension एक्ट करेगा।
हम्म।
तो लेट्स से ये छोटा डीएस है, ये छोटा डीएस है, ये छोटा डीएस है, तो मेरा नेट surfacetension कितना रहेगा? या फिर चलो मैं इसे force of, force due to surfacetension लिख रहा हूं, वो कितना रहेगा?
एक्चुअली ये surfacetension into dl, surfacetension into dl, surfacetension into dl है। समझ में आ रहा है? It's not ds ds ds, it's force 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 रहने दो, फिर डीएफ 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 रहने दो। सही है?
हम्म।
तो आपका net force due to surfacetension कितना रहेगा? कहना है surfacetension इनटू ये टोटल लेंथ रहेगा,
हम्म।
और ये टोटल लेंथ कितना है? अगर मैं बेसिकली जो मेरा वाटर drop है उसका radius I am considering capital R, तो tell me the total length of this, uh, जो भी टोटल लेंथ कितना रहेगा इसका,
टू पाई आर।
सरकमफरेंस के बराबर रहेगा। तो कहना है जो मेरा नेट surfacetension का फोर्स है that is equal to surfacetension into two pi R. समझ में आ रहा है?
हम्म।
हम्म।
हाँ या ना?
हाँ।
ठीक है। लेट्स से बाहर जो pressure है वो पी एक्सटर्नल है और अंदर जो pressure है वो पी इंटरनल है। समझ में आया?
हम्म।
हम्म।
अभी एक्सटर्नल pressure इस पे कितना फोर्स लगाएगा? कहना ऐसे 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 यहाँ पे यहाँ पे फोर्स लगता रहेगा हर डायरेक्शन में।
हम्म।
हम्म।
और लेट से ये जो छोटा सा फोर्स है कितना रहेगा? pressure टाइम्स डीए रहेगा। हाँ या ना?
हम्म।
हम्म।
ओके, अच्छा तो नेट फोर्स कितना रहेगा बेसिकली इस पे? यहाँ पे लिख देता हूं मैं force due to external pressure, ये कितना रहेगा? हाँ, बेसिकली ये होता है pressure into, it is simply equal to pressure into surface area, लेकिन यहाँ पे एक इफेक्टिव सरफेस एरिया वाला टर्म आता है।
surface area.
यहाँ पे एक्चुअली इसका सरफेस एरिया हेमिस्फीयर का कर्व्ड सरफेस एरिया वाला पार्ट है, which is nothing but 2 pi r square, लेकिन इसका pressure और बेसिकली जो फोर्स जो है उसका सिर्फ यही वाला कंपोनेंट एड अप रहा होगा, ये वाला कंपोनेंट कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो जो नेट फोर्स जो हमें कैलकुलेट करना है ना वो एक्चुअली बस, अ, जो एक्स डायरेक्शन है उस डायरेक्शन में कैलकुलेट करना है। तो नेट फोर्स कितना हो जाता है आपका basically P external times pi r square. समझ में आया?
हम्म।
जैसे मैं आपको फिर से बता रहा हूं, आपका जो फोर्स रहेगा वो no doubt it's pressure into area, लेकिन यहाँ पे ये जो फोर्स रहेगा ना इसका बस एक्स डायरेक्शन का कंपोनेंट, मैं इसे एक्स डायरेक्शन मान रहा हूं, इसे वाई डायरेक्शन मान रहा हूं, बिकॉज यहाँ पे देखो ये जो फोर्स है ये पी इंटू डी ए जो लिखा है ये इट्स नथिंग बट फोर्स, ठीक है। इसका जो राइट कंपोनेंट है ना सिर्फ वही काम आएगा, इसका जो डाउनवर्ड कंपोनेंट है ना वो यहाँ वाला फोर्स कैंसिल आउट कर देगा। अभी यहाँ पे अगर मैं एक फोर्स ले रहा हूँ, इसका एक कंपोनेंट ऐसा रहेगा, दूसरा कंपोनेंट ऐसा रहेगा, तो नीचे वाला एक फोर्स है वो इसे ऊपर वाले फोर्स को कैंसिल आउट कर रहा है। That is the reason I am only considering the, uh, x direction वाला फोर्स। समझ में आया?
हम्म।
तो नेट फोर्स हमें कितना लेना है, P external into pi r square. इतना समझ में आया?
हाँ।
हम्म।
अच्छा, अभी फोर्स ड्यू टू, यस बोलो,
एक्स डायरेक्शन और एक्स डायरेक्शन वाले भी तो कैंसिल होने चाहिए, दूसरे साइड से लगेंगे तो।
किधर कैंसिल आउट हो रहा है? यहाँ पे एक फोर्स ले रहा हूं मैं, यहाँ पे एक फोर्स ले रहा हूं। I am only talking about the right hemisphere वाला पार्ट,
ठीक है, ठीक है।
सही है?
हाँ।
हम्म।
ओके, तो अच्छा अभी ये बताओ मुझे अपना इंटरनल फोर्स कितना रहेगा? Same P internal into pi R square. इतना समझ में आया?
हम्म।
हम्म।
बेसिकली आपका surfacetension राइट डायरेक्शन में लग रहा है, आपका एक्सटर्नल फोर्स भी राइट डायरेक्शन में लग रहा है, आपका इंटरनल फोर्स लेफ्ट डायरेक्शन में लग रहा है। यहाँ पे लिखूंगा मैं force due to surfacetension, यहाँ पे लिखूंगा force due to external pressure, और ये मेरा force due to internal pressure. समझ में आया?
हम्म।
तो मेरे हेमिस्फीयर पे ये तीन फोर्सेस लग रहे हैं। अच्छा, ये मेरा हेमिस्फीयर तो रेस्ट पे है ना, तो कहना है सारे फोर्सेस बैलेंस फोर्सेस है।
हाँ।
तो total force in right direction is equal to total force in left direction. तो मैं यहाँ पे लिखूंगा force due to internal pressure is equal to force due to external pressure plus force due to surfacetension. समझ में आया?
हम्म।
हम्म।
मुझे बस यहाँ पे वैल्यू सब्सटीट्यूट करने, what is my force due to internal, uh, internal pressure, uh, P internal into pi R square, force due to external pressure P external into pi R square plus force due to surfacetension कितना है, surfacetension into two pi R. तो ये जो भी मैंने लिखा एकदम प्रॉपरली समझ में आया?
हाँ।
हम्म।
तो यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, सिंपली पाई पाई कैंसिल आउट कर देंगे,
हम्म।
सही है। अच्छा, यहाँ पे रेडियस स्क्वायर भी तो कैंसिल आउट हो रहा है ना,
रेडियस कैंसिल होएगा।
हाँ रेडियस स्क्वायर कैंसिल आउट होगा, यहाँ पे रेडियस कैंसिल आउट होगा। समझ में आया
हम्म।
हम्म।
एकदम प्रॉपरली?
हाँ।
ओके, तो मेरा ओवरऑल क्या बनेगा यहाँ पे, मैं पी एक्सटर्नल के एक्सप्रेशन को यहाँ पे लेके आऊंगा, तो मेरा P internal into R minus P external into R, ये किसके बराबर हो जाएगा, सिंपली मेरा टू इंटू surfacetension के बराबर हो रहा है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, मैं स्मॉल आर कॉमन ले लूंगा, ये बन जाएगा P internal minus P external, ये टू एस के बराबर है। तो यहाँ पे मेरा P internal into P external किसके बराबर आ रहा है, कहना से टू एस बाय आर के बराबर आ रहा है।
हम्म।
अच्छा, ये जो internal pressure minus external pressure है, कहना है ये excesspressure है,
हाँ।
excesspressure इनसाइड, मतलब अंदर कितना एक्स्ट्रा pressure है, that is simply my internal pressure minus external pressure. तो ये मेरा फॉर्मूला बन जाता है, your excesspressure inside a water droplet is simply two into surfacetension divided by radius of the droplet. समझ में आया?
हम्म।
तो इसी अच्छे से लिखो एकदम। तो ये आपका फॉर्मूला है, your excesspressure inside a water droplet is simply two into surfacetension divided by radius. इतना लिखो चलो। अच्छा, अभी एक छोटा सा आर्ग्यूमेंट मेरा, यहाँ पे मैं एक कंटेनर ले रहा हूं, एक सेकेंड, ओके, यहाँ पे मैं एक छोटा सा कंटेनर ले रहा हूं, ठीक है। यहाँ पे एक मैं उसे पानी में, पानी से भर रहा हूं, ठीक है। यहाँ पे I can consider, can I consider an imaginary boundary, can I consider an imaginary droplet? Let's say यहाँ पे मैं एक इमेजिनरी drop कंसीडर कर रहा हूं, तो यहाँ पे जितना pressure रहेगा इंटरनली, ये पॉइंट पे pressure ज्यादा रहेगा। Can I do this?
नहीं।
Why?
अम, क्योंकि यूनिफॉर्म फ्लूइड है।
हाँ तो क्या हुआ? आई एम, जैसे हम लोग करते थे जब हम लोग ने वो, अ, P equal to rho G H जो हम लोग ने फॉर्मूला डिराइव किया था, gauge pressure is equal to rho G H, वहां पे हम लोग ने एक, अ, इमेजिनरी सिलेंडर अंदर ये किया था, इमेजिन किया था और उस पे बेस्ड पे कैलकुलेशन किया था। तो यहाँ पे मैं जो आपको कैलकुलेशन बता रहा हूँ, यहाँ पे मैं एक इमेजिनरी वाटर drop, अ, अ, इमेजिन कर रहा हूँ, तो ये पॉइंट पे pressure और ये पॉइंट पे pressure तो अलग-अलग होना चाहिए ना।
सेम होएगा क्योंकि एच सेम है दोनों का।
हाँ वही बोल रहा हूँ ना, हाइट सेम है, वही मेरी आर्ग्यूमेंट है तुम लोग के साथ। हाइट सेम है तो हमें पता है कि भाई pressure तो सेम रहना चाहिए, लेकिन मेरा आर्ग्यूमेंट क्या है कि मैंने यहाँ पे एक इमेजिनरी वाटर drop अज्यूम किया है, जिसके कारण जो डिफरेंस इन pressure है वो टू एस बाय आर के बराबर होना चाहिए। तो क्यों नहीं हो रहा है ये? मेरा आर्ग्यूमेंट तुम गलत प्रूव करके बताओ ना। हाँ
हाँ।
रीजन सेम है, यहाँ पे सरफेस है ही नहीं,
हम्म।
ये तो इमेजिनरी सरफेस में अज्यूम कर रहा हूँ, बट यहाँ पे सरफेस है ही नहीं, और ये जो एक्सप्रेस, excesspressure है surfacetension के कारण आ रहा है। लेकिन भाई अगर मेरा सरफेस है ही नहीं तो surfacetension आएगा?
हम्म। नहीं।
तो this argument is completely wrong. समझ में आया?
हम्म।
लिखो ये, ठीक है। तो एक क्वेश्चन ले लो आपका बेसिकली। आ, यहाँ पे एक soap bubble है, यहाँ पे एक soap bubble है। ऑब्वियसली दोनों का surfacetension सेम रहेगा ना, बिकॉज दोनों का मटेरियल सेम है। दोनों का जो surfacetension का वैल्यू है सोप के फिल्म का, because soap bubble is nothing but a soap film. सही बात है। तो या, और मैंने क्या किया है, उसके बीच में मैंने एक रॉड डाल दिया है, soap bubble के बीच में मैंने एक रॉड डाल दिया है। ऑब्वियसली इसका रेडियस लेट से आर वन है, इसका रेडियस आर टू है। Obviously R two is greater than R one. और मैंने क्या किया, इनके, इनको एक पाइप से जोड़ दिया है मैंने। तो क्या होगा आफ्टर दिस सिनेरियो? ठीक है, तो ये क्वेश्चन अभी अपने माइंड में रखो और अभी हम लोग देखेंगे excesspressure inside a bubble और फिर से इस क्वेश्चन पे आएंगे। ठीक है,
हम्म।
अभी लिखो excesspressure inside a bubble.
तो आपका बबल कैसा रहेगा बेसिकली? ऑब्वियसली सर्कुलर शेप का रहता है, यहाँ पे ग्रेविटी का नाटक नहीं चलता है। बट एक बबल के अंदर अगर मैं देखूं तो यहाँ पे टोटल दो सरफेसेस रहते हैं, एक एक्सटर्नली और एक, एक इंटरनली, और एक छोटा सा मेरा फिल्म रहता है ऐसा। समझ में आ रहा है?
हम्म।
तो यहाँ पे बेसिकली मैं इसको जो, इसका जो फिल्म है उसका थिकनेस मैं एग्जैजरेट कर रहा हूं, जस्ट बिकॉज मुझे यहाँ पे अंदर कुछ लिखना है इसीलिए। बट ये बबल है बेसिकली मेरा, ठीक है। और ये जो है, ये जो मैंने येलो कलर में जो बना रहा हूं, ये मेरा सोप फिल्म है, फिर बबल का फिल्म है,
हम्म।
बबल फिल्म। समझ में आया?
हाँ हाँ।
ठीक है, ये बहुत थिन होता है, ऑब्वियसली ये बहुत ज्यादा थिन होता है, बट मैंने इसे एग्जैजरेट कर दिया है, ठीक है। तो अब अभी हमारे पास क्या है, लेट से मैं इसे पी एक्सटर्नल बुला, बुला रहा हूं, pressure एक्सटर्नल, मैं यहाँ पे जो pressure रहेगा मैं उसे पी डैश बुला रहा हूं, और यहाँ पे जो pressure रहेगा मैं उसे पी इंटरनल बुला रहा हूं, सही है।
हम्म।
तो यहाँ पे वही सिंपल है आपका, P dash minus P external किसके बराबर रहेगा? Simply two into surface tension divided by radius. समझ में आया?
हम्म।
अच्छा, आपका P internal minus P dash किसके बराबर रहेगा? Can I से two S into two into surface tension by R.
हाँ, आर सेम ले रहे हैं क्योंकि बहुत छोटा ये है ना।
हाँ, वो थिकनेस बहुत छोटा है, ये जो थिकनेस है, ये thickness is very very much less compare to radius, तो रेडियस हम लोग सेम ले रहे हैं। समझ में आया?
हम्म।
जैसे मैंने बताया यहाँ पे जो मैंने बबल बनाया है इसका जो थिकनेस है मैंने एग्जैजरेट किया है बिकॉज मुझे यहाँ पे पी पी डैश लिखना था इसीलिए, ठीक है।
हम्म।
तो हमारे जो excesspressure in a water droplet या फिर इन अ drop, उसके फंडे से हम लोग ये बोल सकते हैं कि P external, P dash minus P external जो है वो टू एस बाय आर के बराबर रहेगा, और P internal minus P dash जो है ये भी टू एस बाय आर के बराबर रहेगा, सही है।
हम्म।
अभी मैं क्या कर रहा हूं, सिंपली मैं इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ऐड कर रहा हूं। कहना से मेरा पी डैश वाला टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा, मेरा बचेगा क्या, P internal minus P external बचेगा और किसके बराबर हो जाएगा, कहने से फोर एस बाय आर के बराबर हो जाएगा, हाँ या ना। तो बेसिक अगर मैंने drop के बदले बबल ले लूं, अगर मैं drop के बदले बबल ले लूं तो आपका जो डिफरेंस इन pressure है वो फोर एस बाय आर के बराबर हो जाता है।
हाँ।
रीजन समझ में आया? बिकॉज यहाँ पे दो सरफेस है, तो स्क्वीजिंग जो होगी वो दो सरफेसेस के कारण होगी। समझ में आया?
हम्म।
इसे लिखो, चलो चलो बैक टू द क्वेश्चन। यहाँ पे एक बबल है,
हाँ।
दोनों सेम सोप फिल्म से बने हुए, तो दोनों का surfacetension सेम है, surfacetension या फिर surface energy per unit area दोनों का सेम है, ठीक है। इसका रेडियस आर वन है, इसका रेडियस आर टू, ऑब्वियसली आपका आर टू आर वन से बड़ा है, ठीक है। आपके दो बबल है। अभी मैंने क्या किया है, दोनों को एक छोटे थिन पाइप से मैंने कनेक्ट कर दिया है।
सो बेसिकली क्या होगा? ऑप्शन वन आपका ये बबल वन है या आपका बबल टू है। ऑप्शन वन क्या है आपका basically? Bubble one will get small, bubble one will get small. Basically सारे की सारा यहाँ पे, चलो मैं इसका ऑप्शन में थोड़ा अलग लिखूँगा। क्या लिखूँगा ऑप्शंस में? ये आपका बबल वन है और ये आपका बबल टू है। Option one, air will flow from bubble one to bubble two. इसके अंदर जो भी एयर है वो बबल वन से बबल टू में फ्लो होगी। Option two, air will flow from bubble two to bubble one. Basically bubble two से बबल वन में अगर एयर जा रही है तो इसका रेडियस कम हो जाएगा, इसका रेडियस बढ़ जाएगा। बबल वन से बबल टू में जा रही है तो बबल वन का रेडियस कम होगा, बबल टू का रेडियस बढ़ेगा। Option three, no air flow, air flow होगा ही नहीं। और ऑप्शन फोर क्या है आपका? Basically none of the above लिख दो, या फिर वी कैन नॉट जज व्हाटएवर, इनसफिशिएंट डेटा। तो बताओ मुझे क्या होगा। यहाँ पे मैंने एक बबल लिया है, दूसरा बबल लिया है, दोनों सेम मटेरियल के, दोनों सेम, सेम सोप फिल्म के, लेकिन एक का रेडियस ज्यादा, एक का रेडियस कम है। अभी मैं क्या कर रहा हूं, उनको एक मैं थिन रॉड से कनेक्ट कर रहा हूं, तो क्या होगा, मेरा एयर जो है बबल वन से बबल टू में फ्लो करेगा या टू से वन में फ्लो करेगा, या फिर करेगा ही नहीं, या फिर इनसफिशिएंट डेटा। यस, बताओ जरा मुझे क्या होगा।
वन से टू।
वन से टू में फ्लो होगा,
हाँ,
हम्म।
क्यों?
वन में
pressure ज्यादा है वन में।
pressure ज्यादा है।
हाँ,
वन में pressure ज्यादा।
बेसिकली दो, आ, दोनों का पी एक्सटर्नल सेम है। इसका मैं पी इंटरनल वन लिख रहा हूं और इसको मैं पी इंटरनल टू लिख रहा हूं। समझ में आया?
हम्म।
तो आपका जो चेंज इन pressure है यहाँ पे P internal one minus P external, ये four S by R one के बराबर है।
हम्म।
और यहाँ पे जो चेंज इन pressure है P internal two minus P external, ये चीज four S by R two के बराबर है। तो कहना है मेरा इसका इंटरनल pressure ज्यादा है कंपेयर टू टू का इंटरनल pressure.
हाँ।
इसके कारण क्या होगा, बेसिकली आपके सारे की सारी एयर जो है वो छोटे बबल से बड़े बबल में चली जाएगी और यहाँ पे आपका कोई भी बबल नहीं बचेगा। सही है?
हम्म।
इनफैक्ट लोगों को क्या लगता है, यहाँ पे हवा ज्यादा यहाँ पे हवा कम है, यहाँ से हवा फ्लो होके दोनों का रेडियस सेम हो जाएगा, ऐसा नहीं है। जो छोटा बबल है दैट छोटा bubble will completely get drained out.
Fluid का क्या होगा?
हाँ,
फ्लूइड का क्या आएगा?
फ्लूइड में भी सेम रहेगा, बट फ्लूइड में ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करना हार्ड है बिकॉज वहाँ पे ग्रेविटी रहता है।
कि वन से टू।
तो फ्लूइड में अगर आपको ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करना है तो आपको स्पेस में जाना पड़ेगा।
फ्लूइड में भी तो यही होगा ना, आपका डिफरेंस इन pressure जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रेडियस के, जिसका रेडियस कम उसका pressure, उसका डिफरेंस इन pressure ज्यादा। समझ में आया?
हम्म।
हम्म।
नोट डाउन कर लो इसे। बेसिकली यहाँ पे आपका क्वेश्चन क्या है, एक कंटेनर है, कंटेनर के अंदर एक लिक्विड है, उस लिक्विड का surfacetension दे रखा है 0.075, सही बात है, एसआई यूनिट में दिया है, इट्स नथिंग बट न्यूटन पर मीटर, ठीक है। अच्छा, आ, इसके 3 मीटर डेप्थ के नीचे यहाँ पे एक, आ, बबल है, बबल का रेडियस आपका 1 एम एम है, सही बात है, एक एयर बबल है, ठीक है। तो इसके अंदर का pressure ढूंढना है आपको, बबल के अंदर कितना pressure है आपको इवेल्युएट करना है। करो चलो, बेसिकली कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। आ, सबसे पहले यहाँ पे तो पी ए टी एम रहेगा आपका, फिर यहाँ पे कितना रहेगा आपका pressure, P A T M plus rho G H रहेगा, सही बात है। तो आपके बबल के अंदर कितना pressure रहेगा, हमें excesspressure ऐड करना पड़ेगा। तो बाहर कितना pressure है बबल के, P A T M plus rho G H plus यहाँ पे surfacetension के कारण जो एक्स्ट्रा pressure है वो ऐड करना पड़ेगा। अच्छा, बहुत बच्चे यहाँ पे फोर एस बाय आर ले लेंगे, ये चीज गलत है बिकॉज एक ही ये वाला जो बबल है यहाँ पे सरफेस एक ही है। आपका बबल एटमॉस्फेयर में जो बबल है और यहाँ पे जो बबल है इन दोनों में डिफरेंस है। यहाँ पे सरफेस एक ही है तो यहाँ पे आपको टू एस बाय आर करना पड़ेगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा P A T M plus rho G H plus two S by R. आपका पी ए टी एम कितना है 1.01 into ten raise to power five pascal plus आपका रो जी एच कितना है 1100 इंटू जी को 10 ले लेंगे इंटू एच आपका 3 मीटर है, ये आपका रो जी एच हो जाएगा प्लस आपके surfacetension के कारण जो एक्स्ट्रा pressure है 2 इंटू surfacetension कितना है आपका 0.075 द होल डिवाइडेड बाय क्या लेना पड़ेगा, रेडियस आपका 1 एम एम है तो आपको यहाँ पे ten raise to minus three करना पड़ेगा, एसआई यूनिट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो ये आपका फाइनल आंसर है। कितना आ रहा है ये कंप्यूट करके बताओ मुझे, ठीक है। तो ये आपका फाइनल आंसर है, बबल के अंदर इतना pressure होगा। क्लियर है सब लोग को?
हम्म।
हम्म।
ओके, अगला क्वेश्चन देख लो। अगला क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे एक कंटेनर है, कंटेनर के अंदर पानी भरा हुआ है, सही बात है। अच्छा, यहाँ पे आपका मैंने उबालना स्टार्ट कर दिया, बेसिकली कंटेनर पानी जो है मैंने पानी उबालना स्टार्ट कर दिया, उसके कारण क्या हुआ, यहाँ पे नीचे एक बबल फॉर्म हुआ, ठीक है। अच्छा, ये जो बबल फॉर्म हुआ है इसका रेडियस है आपका 1 एम एम, इसका रेडियस है आपका वन एम एम, ठीक है। अच्छा, टेम्परेचर ले लो 90 डिग्री सेल्सियस, जरूरत नहीं वैसे बट ले लो, ठीक है। चलो टेम्परेचर आपका 90 डिग्री सेल्सियस है। अच्छा, इसके कारण क्या हो रहा है बेसिकली आपके, जब आपको पता है ना, जब भी आप पानी उबालना स्टार्ट करते हो सबसे पहले उसका जो बॉटम सरफेस होता है वहां पे बबल्स फॉर्म होता है। अच्छा, यहाँ पे जैसे बबल फॉर्म हुआ वैसे ये बबल ऊपर आ गया अभी, और जैसे ये बबल ऊपर आ गया इसका रेडियस लेट से आर टू हो गया है। सही बात है। इनिशियली इसका जो रेडियस था जब वो नीचे था उसका रेडियस आर वन था, और जैसे वो ऊपर आ गया उसका रेडियस आर टू हो गया है। You need to calculate R two. सही बात है। ये जो कंटेनर का हाइट है, कंटेनर का हाइट ले लो टू मीटर्स या फिर चलो टेन मीटर्स ले लो। कंटेनर का हाइट आपका टेन मीटर्स है। आपका जो surfacetension है उसका वैल्यू तो सेम रहेगा zero point zero seven five newton metre inverse. ये surfacetension दे रखा है। अच्छा, ये वाटर है तो वाटर का डेंसिटी ले लो thousand, thousand KG per metre cube. सही बात है। ओके, मैं फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ। आपने पानी उबालना स्टार्ट कर दिया जिसके कारण जो बॉटम सरफेस है उस पर एक बबल जनरेट हुआ जिसका रेडियस है वन एम एम। अभी जैसे वो बबल ऊपर आएगा तो ऊपर आते आते उसके रेडियस में क्या चेंज आएगा, चेंज आएगा भी या नहीं आएगा वो भी तुम्हें एक्सप्लेन करना है। तो बेसिकली क्वेश्चन ही आपका you need to calculate the value of R two. Take करो चलो इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो आपका एक एयर बबल नीचे फॉर्म हो रहा है, your air bubble is forming नीचे, और जैसे जैसे ऊपर आ रहा है तो वो बबल जब ऊपर आ जाएगा तब उसका रेडियस क्या हो जाएगा, हमें ये चीज इवेल्युएट करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपका काम ये होना चाहिए कि दोनों के इंटरनल pressure निकालो। तो बेसिकली मैं इसे पहला बबल बोल रहा हूं, this is my first bubble and this is my second bubble. तो पहले बबल का इंटरनल pressure कितना होगा, ये हमने ऑलरेडी प्रीवियस क्वेश्चन में कैलकुलेट किया है। It's simply P A T M plus rho G H plus two S by R one. तो यहाँ पे मैं आर वन लिखूंगा, इसका रेडियस आर वन, इसका रेडियस आर टू। इतना क्लियर ही ये मैंने कैसे लिखा,
हम्म।
ठीक है। सेकेंड केस में बेसिकली आपका पी इंटरनल क्या होगा, दूसरे बबल का इंटरनल pressure क्या होगा, सिंपली पी एटीएम प्लस, बस यहाँ पे रो जी एच नहीं करना पड़ेगा हमें, यहाँ पे हमें रो जी एच नहीं करना पड़ेगा, into two S by R two. इतना समझ में आया कि दोनों के इंटरनल pressure मैंने कैसे लिखे हैं, हाँ या ना, ठीक है।
हम्म।
अच्छा, अभी बेसिकली यहां पे क्या करेंगे हम लोग, आपका बबल के अंदर जो पीवी की वैल्यू है ना ये कांस्टेंट रहनी चाहिए।
बिकॉज उसके अंदर जो भी गैस रहेगी उसके नंबर ऑफ मोल सेम है, एन सेम है, आर तो सेम रहता है, टेम्परेचर भी सेम है, टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आ रहा है, तो आपके पीवी की वैल्यू कांस्टेंट रहेगी। तो मैं क्या करूंगा, सिंपली आपका P1 V1 is equal to P2 V2 करूंगा। इतना समझ में आया?
हम्म।
सही है। तो P1 क्या रहेगा आपका, बेसिकली यहाँ पे मैंने लिख दिया है, और आपका P2 क्या रहेगा, ये आपका सिंपली P1 है और ये आपका सिंपली P2 है, सही बात है। और V1 तो आपको लिखा है, तो बेसिकली आपका V2 क्या रहेगा, सिंपली P1 V1 upon P2 रहेगा। समझ में आया?
हम्म, हाँ।
तो P1 के बदले आपको ये डालना है P A T M plus rho G H plus two S by R one into V one के बदले क्या डालेंगे हम लोग, सिंपली इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, four by three pi into R cube, यहाँ पे वन मीटर है तो ten raise to minus three का क्यूब, सही बात है। तो whole divided by P two के बदले क्या डालूंगा मैं, simply P A T M plus two S by R two, और ये आर टू हमें इवेल्युएट करना है।
हम्म,
समझ में आ रहा है?
हाँ।
सर एक बार रिपीट करो।
पीवी कांस्टेंट रहना चाहिए, तो basically P one V one is equal to P two V two,
हाँ। हम्म।
pressure into volume is equal to pressure into volume दोनों बबल के लिए।
हम्म।
तो बेसिकली फाइनल वी टू क्या रहेगा, फाइनल बबल का वॉल्यूम क्या रहेगा, simply P one V one by P two रहेगा, हाँ या ना?
हम्म।
अब ये पी वन पी टू तो यहाँ पे मैं कैलकुलेट कर चुका ऑलरेडी, मैंने वही डाल दिया है यहाँ पे, पी वन के बदले ये डाल दूंगा, P A T M plus rho G S plus two S by R one, और पी टू क्या रहेगा, simply P A T M plus two S by R two रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इतना समझ में आया?
हाँ।
हाँ।
तो यहाँ पे आपका न्यूमरेटर तो कैलकुलेट हो जाएगा ना इजीली, आया ना?
हाँ हाँ।
तो या तो ये आपका इक्वेशन बन रहा है बेसिकली। यहाँ पे आपका वी टू क्या हो जाएगा, simply four by three pi R two का cube is equal to P A T M में क्या डालूंगा मैं, ten raise to power five directly डाल देता हूँ, वन पॉइंट लिखते नहीं बैठूंगा, प्लस रो जी एच करना पड़ेगा मुझे, तो thousand into ten into height कितना है ten metres plus two S by R one, तो two into zero point zero seven five the whole upon R one कितना है आपका सरफेस वन एम एम है, तो ten raise to minus three से मैं इसे डिवाइड कर दूंगा। This whole quantity into four by three pi into ten raise to minus three का cube, the whole upon again यहाँ पे पी ए टी एम कितना लूंगा मैं, टेन रेज टू फाइव लूंगा, plus two S by R two. इतना समझ में आया?
हम्म।
हम्म।
अच्छा, आपका न्यूमरेटर तो एक कांस्टेंट क्वांटिटी होगी, सही बात है। यहाँ पे आपका प्रॉब्लम एक डिनोमिनेटर में आएगा, तो मैं यहाँ पे सिंपली मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे आर टू निकाल के बताओ मुझे कितना आएगा।
ठीक है, तो बेसिकली इसे न्यूमेरिकली कैलकुलेट करके आपका रेडियस जो है वो आ रहा है 1.25 point two five into ten to minus three metres. मतलब रेडियस कितना हो जाएगा इसका, रेडियस बढ़ जाएगा। कितना बढ़ेगा?
Point two five.
1.25 mm इसका फाइनल आंसर है। तो या कैलकुलेशंस बस इसके थोड़े टीडियस है, बट मेथड समझ में एग्जैक्टली क्या किया हम लोगों ने।
हम्म।
ठीक है, लिखो इसे।